योगी ने यूपी में इलाज बांधा, भारत में जो नहीं कर पाए वो अब ब्रिटेन में होने की क्या साजिश हो रही है? क्या नुपुर शर्मा के नाम पर वहां कुछ और करने की तैयारी है क्या? यही सवाल आज आपके सामने है। दिखाऊंगा आपको आखिर किस तरीके से प्लानिंग तैयार हो रही है। नमस्कार, स्वागत है आपका Headlines India पर, मैं हूं naveen chauhan. नुपुर शर्मा के विवादित बयान के बाद देश के तमाम राज्यों में दंगे हुए। हालांकि उत्तर प्रदेश में तो योगी ने बेहद सख्ती बरती, प्रयागराज कानपुर में क्या कुछ हुआ आपने देखा, किस तरीके से बुलडोजर तक चल गया, किस तरीके से दंगाइयों को जमकर पीटा गया और उन पर जबरदस्त मुकदमेबाजी हुई। लेकिन मामला भारत में शांत हो गया। उदयपुर की घटना के बाद हल्ला बहुत हुआ, लेकिन मामला आखिरकार शांत हो गया। उसके बाद अब जब इस मामले का कहीं जिक्र नहीं था, तब पाकिस्तान का हाथ फिर से सामने आ गया। वैसे भारत में जो कुछ हुआ था उसके पीछे भी पाकिस्तान का ही हाथ था। Twitter पर लगातार हमने दिखाया था आपको पहले भी कि किस तरीके से वहां के लोगों ने भड़काना शुरू किया और यहां के मुस्लिमों को भड़काया गया, जिसके बाद इस तरीके के मामले सामने आए कि भारत में ऐसी तस्वीरें देखी गई। लेकिन यहां की सरकारें बेहद सख्त रही और मामला जल्द शांत हो गया। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि सात समंदर पार ब्रिटेन में जो हो रहा है, हिंदू मंदिर के सामने एकाएक भीड़ पहुंच गई, मुस्लिम कट्टरपंथियों ने जबरदस्त नारेबाजी शुरू कर दी और वहां पर किस तरीके से मंदिर को निशाना बनाया गया। सवाल तो यह है कि मंदिरों की दीवारों पर भी चढ़ गए। उस वक्त तक तो पुलिस मूकदर्शक बनकर खड़ी रही, देखती रही, सोचती रही, समझ कुछ नहीं रही थी। लेकिन अब पुलिस ने उन्हें खदेड़ना शुरू किया, लठबाजी उन पर हुई और जैसे ही लठबाजी हुई तो वो बिलबिलाकर भागते नजर भी आए। लेकिन अब सवाल यह है कि आखिरकार इसके पीछे पाकिस्तान का हाथ कैसे है? लगातार यह बात सामने आ रही है। दरअसल भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला था। एशिया कप में आपने देखा था किस तरीके से भारत ने जब पहले मुकाबले में पाकिस्तान को रौंदा था, तब एक भारतीय समर्थक को पाकिस्तान के लोगों ने पीट दिया। उसके बाद जबरदस्त नारेबाजी हुई और उसके बाद पाकिस्तान के लोग इस तरीके से यहां पर आ गए। यानी क्रिकेट के मैच से लेकर मामला कहां पर होता नजर आया। और आज मैं आपको सुनवा देता हूं कि किस तरीके से आप देखेंगे, समझेंगे कि किस तरीके से वो कट्टरपंथी बोल रहा है, वो अपना बयान सामने रख रहा है और वो निशाना सीधे तौर पर यहां पर हिंदुओं को बना रहा है। आप सुनिए वो क्या बोल रहा है।
It's a message from Birmingham to all the BJP and the RSS Hindutva supporters. You're not welcome in Birmingham. You're not welcome in Leicester. You're not welcome in Nottingham. You're not welcome anywhere in the UK.
None of your speakers, anyone you're trying to call these hate speakers that come down, we're going to turn up for all of them. So stop organising this bullshit.
सुना आपने किस तरीके से वो बोल रहा है कि हिंदू को यहां पर नहीं होना चाहिए, बीजेपी का जिक्र करता है, आरएसएस का जिक्र करता है। आप समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरीके से वो यहां पर भी हो हल्ला मचा रहा है और लोगों को इस तरीके से उकसाया जा रहा है। यानी भारत और पाकिस्तान की बात नहीं है, बल्कि हिंदुओं को कट्टरपंथी निशाने पर रख रहे हैं। सवाल यहां पर आ गया। और अब मैं आपको दिखाता हूं कि सोशल मीडिया पर लोग क्या बोल रहे हैं, किस तरीके से इस पूरे मुद्दे को नुपुर शर्मा तक जोड़ दिया गया है फिर से। यानी मामला एक बार शांत हो गया था, लेकिन ब्रिटेन में अब इस तरीके से ये साजिश पूरी तरीके से हो रही है, क्योंकि सोशल मीडिया पर गाहे बगाहे कुछ लोग इस तरीके से बोल रहे हैं। उनके अकाउंट्स भी मैं आपको दिखा रहा हूं, समझा रहा हूं, और देखिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए, जरा नजर कीजिए पहले। देखिए अनीस अहमद हैं जो कह रहे हैं कि भारत की नुपुर शर्मा ने जो हमारे नबी के बारे में बोला था वो हम कभी नहीं भूल सकते, और अब हमारे barmingham में भी साध्वी रितंबरा आकर हिंदुओं के साथ मिलकर दंगा कराना चाहती है। जान खान कहते हैं कि बीजेपी आरएसएस के लोग barmingham के स्मेथविक में प्रोग्राम करना चाहते हैं, लेकिन कुछ नकाबपोश लोग विरोध कर रहे हैं। नुपुर शर्मा ने हमारे नबी की जो बेइज्जती की है उसका बदला जरूर लिया जाएगा। एक और शख्स बोल रहे हैं कि भारत में तो मुस्लिमों पर अत्याचार हो रहा है और अब barmingham में भी अपना जोर चला रहे हैं, यहाँ के मुस्लिम हिंदुओं को घुसने नहीं देंगे, साध्वी रितंबरा का कोई प्रोग्राम यहाँ नहीं होगा। तो देखा आपने आखिरकार किस तरीके से लोग अपनी यहां पर राय रख रहे हैं, किस तरीके से वो पूरी तरीके से निशाना बना रहे हैं। साध्वी रितंबरा जब barmingham में जाना था, उनका कार्यक्रम था जो पहले से तैयार था, उसके लिए पूरी तरह से उन्हें परमिशन भी मिल चुकी थी, लेकिन बाद में इसे रद्द कर दिया गया। इस कार्यक्रम को ब्रिटेन की सरकार ने मना कर दिया, यानी रद्द कर दिया। आप समझने की कोशिश कीजिए कि कैसे कट्टरपंथियों के सामने ब्रिटेन की सरकार भी घुटने टेकती नजर आ रही है और किस तरीके से वहां पर जब पूरी तरीके से मामला शांत हो गया तब इस मामले को तूल दिया जा रहा है। और पाकिस्तान का हाथ अब फिर एक बार इसमें पूरी तरह से नजर आ रहा है। यानी पाकिस्तान के जो कट्टरपंथी मुसलमान हैं वो किस तरीके से वहां पर नफरत की आग को भड़का रहे हैं, ये समझा जा सकता है। लेकिन अब आपको देखना चाहिए कि भारत के लोग इस पूरे मुद्दे को देखते हुए भारत के मुसलमान क्या बोल रहे हैं, जरा उस पर भी गौर कीजिए।
नहीं, बिल्कुल गलत है। किसी भी समुदाय के, चाहे धार्मिक स्थल हो, चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो, गिरजाघर हो, कुछ भी हो, सबकी हिफाजत होनी चाहिए, सम्मान होना चाहिए, चूँकि ये अल्लाह के घर हैं, भगवान घर हैं। और जो इस तरह की हरकत कर रहा, हम तो उसे सही बात तो यह है कि इंसान भी नहीं मानते। हाँ, बात यह है कि अमन चैन रहना चाहिए, प्यार मोहब्बत रहना चाहिए। और हम चाहते हैं हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब मिलजुल के रहें, प्यार से रहें, बस यही हमारी सोच है। नहीं, ऐसा तो नहीं है ना, हमें लगता है कि वो इस तरह का बदला ले रहे होंगे। ये उन्होंने हो सके प्रोपेगेंडा किया हो सिंपैथी हासिल करने के लिए हिंदुस्तान के मुसलमानों की, लेकिन भारत का मुसलमान नहीं चाहता कि कहीं झगड़े हों।
अब ये तो देखो सब राजनीति प्रोपेगेंडा है, तो हम इसको मतलब इस चीज़ को तो हम बुरा समझते हैं। हम नहीं चाहते हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान हो, इंग्लैंड, कोई भी देश हो, हिंदू मंदिर हो या मुसलमान मस्जिद हो, गिरजाघर हो या गुरुद्वारा हो, किसी के ऊपर कोई हमला करना गलत बात है बिल्कुल।
वो तो ना हिंदू है ना वो मुसलमान है, वो तो समझ लो इस दुनिया को, हर समाज को परेशान करने वाले और नुकसान पहुंचाने वाले लोग हैं। उन्हें हिंदू से कोई मतलब नहीं है, ना मुसलमान से कोई मतलब नहीं है, ना वो मस्जिद से कोई मतलब है, ना मंदिर से। ये लोग इस तरह के लोग, इन्हें सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए, इन्हें पकड़ना चाहिए और इनसे पूछना चाहिए इनके पीछे किसका हाथ है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ हिंदू और मुसलमान सब मिलजुल के रहें। यहाँ हम दुकानदार हैं, यहाँ हिंदू भी कस्टमर आते हैं, मुसलमान भी आते हैं, और हम भी हिंदुओं से सब सामान लेते हैं बाज़ार से जाके। तो हमारे ऐसे मन में कोई भेदभाव नहीं है बिल्कुल भी। ना यहाँ के हिंदू में हमने कभी भेदभाव देखा।
तो देखा आपने, आप भी अपनी राय रखिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और लगातार जुड़ रही है Headlines India के साथ, क्योंकि इसी तरीके से मुद्दे की बात लगातार होती रहेगी। नमस्कार।